दोस्तों, आज हम ऐसे superstar के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसने बॉलीवुड में अपना नाम काफ़ी ऊंचाइयों पर लिख दिया है। दोस्तों, इस एक्टर ने बॉलीवुड इंडस्ट्री में फूल और कांटे मूवी से डेब्यूट किया था 1991 में। उसके लिए उसको फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला था बेस्ट मेल डेब्यूट एक्टर का। यहाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं, आप जान ही गए होंगे, हम बात कर रहे हैं AJAY DEVGAN की। दोस्तों, उसके बाद तो जैसे AJAY DEVGAN ने मूवियों की बाढ़ ला दी थी बॉलीवुड इंडस्ट्री में, उसके बाद उन्होंने किक बॉक्सर का रोल निभाया था जिगर में 1992 में। उसके बाद उन्होंने ब्लाइंड कैरेक्टर का रोल निभाया था विजय पथ में 1994 में। और उसके बाद उनको नेम और फेम दोनों मिल गया था 1994 में। जो उनकी दो मूवी आई थी सुहाग और दिल वाले, वो काफ़ी बॉक्स ऑफिस पे बहुत ज़्यादा हिट हुई थी। उस वहाँ से उनको काफ़ी बड़ा नाम मिल गया था। जी हाँ दोस्तों, वहाँ से वो फेमस हो चुके थे। दोस्तों, उसके बाद AJAY DEVGAN ने पीछे मुड़ के नहीं देखा और वो ऊंचाइयों पे चढ़ते चले गए। बॉक्स ऑफिस कलेक्शन उनका बढ़ता चला गया और मूवी एक के बाद एक वो बॉलीवुड इंडस्ट्रीज़ को मूवी देते चले गए। जी हाँ दोस्तों, पब्लिक के दिल में उन्होंने जगह बना ही ली थी। दोस्तों, ये हम बात कर रहे हैं AJAY DEVGAN की, जो कि आज बॉलीवुड इंडस्ट्री के बहुत बड़े superstar हैं। दोस्तों, AJAY DEVGAN कभी भी किसी मैटर में इन्वॉल्व नहीं हुए, वो अपने काम से काम रखते हैं, वो पब्लिक की डिमांड पे आते हैं और पब्लिक के साथ ही रहते हैं और काम करते हैं पब्लिक के लिए। लेकिन दोस्तों, कभी भी Nepotism के चक्कर में AJAY DEVGAN नहीं फंसे। जैसे कि बड़े-बड़े एक्टर्स का नाम आ रहा है, AJAY DEVGAN उसी तरीके से दूर रहते हैं Nepotism के खेल से। जी हाँ दोस्तों, हम बात करने वाले हैं सुशांत सिंह राजपूत के केस में। जैसे कि बड़े-बड़े लोगों का नाम उछल के आ रहा है, उसी तरफ AJAY DEVGAN काफ़ी दूर हैं इन चीज़ों से। जी हाँ दोस्तों, AJAY DEVGAN का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, इसलिए वो आने वाले टाइम में superstar रहेंगे और अभी भी हैं superstar. दोस्तों, उनके खिलाफ कोई उंगली नहीं उठा सकता क्योंकि उन्होंने गलत काम कभी किया ही नहीं बॉलीवुड इंडस्ट्री में। दोस्तों, आपका भी मानना ये है जो मैं मानता हूँ कि AJAY DEVGAN को कोई कुछ नहीं कह सकता बॉलीवुड इंडस्ट्री में, क्योंकि वो इन मामलों में कभी इन्वॉल्व रहे ही नहीं। दोस्तों, क्या आप भी मानते हैं AJAY DEVGAN इंडस्ट्री के बहुत बड़े superstar हैं? अगर इनकी कंपैरिजन की जाए शाहरुख खान, सलमान खान, आमिर खान जैसे बड़े-बड़े एक्टर्स से, क्या वो इनके कंपैरिजन में इनसे ज़्यादा बड़े superstar है कि नहीं? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आपकी राय ज़रूर दें दोस्तों, और चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें ताकि हर खबर आप तक पहुंचे सबसे पहले।